उत्तप्रदेश के श्रावस्थी जनपस से दिल को दहला देने वाली एक घटना सामने आई है दरसल गिलोला थाना श्यत्र में मोबाइल के डिमांड पूरी ना होने पर एक सन की बेटे ने अपने ही पिता पर धारदार हतियार से जानलेवा हमला कर दिया इस समले में पिता गंभी रूप से घायल हो गया जिसको परिजनों ने आनन फानन में अम्बूलेंस की मदद से नजदी के अस्पताल में भड़ती कराया यहां डॉक्टरों ने घायल का उप्चार किया लेकिन हालत गंभीर देखते हुए घायल को ट्रॉमा सेंटर लखनाओ रैफर किया गया जहां हालत नाज़ुक बनी है फिलाल पुलस ने अब पूरे मामले में मुकदम दर्चकर घटना की जाच परताल शुरू करती है पंजाब केसर टीवी के लिए शुरावस्ती से दुर्गेश शुकला की रिपोर्ट